जेकेडीसिन को मैं मैं फ्रेंड है वो सची वीडियों बता दे है वो जो गलत वीडियों बनाते हैं बहुत है सब्सक्राइब करें जेकेडीसिन को यूटूब चैनल को सब्सक्राइब को प्रेस करके पाई नोटिफिकेशन सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए और उसकी मदद करने के लिए में आज यहां पर आया हूँ और दूस्तो आप अस्के यहां पर हम दिखाएंगे कि यह इसविच्ग को कैसे करते हैं श्यक्राइब करते है और कुछ नए सेटलाइब भी किससे य्च健な है поех SM और गिस्टिंग दिखाएंगे और इनकी जो बिस्ट्टीु में वो भी इस वीडियो में दिखाएंगे तो दूस्तों वीडियो में बने रहा है और वीडियो को पुरा ज़रूर देखे वीडियो अच्छा लगए ते वीडियो को उनकी कुछ उलेक्षान दिक्खा देता हूं दोस्त विवा करके लेकिन वो बहुत ही खराब हालत में थो टूटचूकी है और उसके आप पर एक स्वानी चार देश्चार लेक्षैन उसमें टेत número 7 और दोस्तोथ यहां पर उन पास तीन फिल की दिश सेघना नहीं आपड़ी हैं अभर देख सकते हैं तो यह तीन फिट की और दौसके पाद है और दौफिट की दिश्य नियू पूरद सेघने का आप तो तौल की पोशिशनि इस तरह से रखनी और मुझे इतना जुका ना नील सेट 7 वेस्ट तो दूस्तो बहुत सारे दोस्तों यिल सेट को ट्रेक करना चाहते लेकर नहीं पाते तो वज़या उनकी डैकी पोजिशन चाहिए उन्हें लोकेशन तो आप देख़े लिए आपा तो दोस्तों इस आपको थोड़ा सा काट दिया है और उसके बाद हमने फिर से अब देख सकते अभी इतनी एलन्वी उपर है लेकिन अभी कुछ करेंगे जुगाड सेट करने के लिए क्योंकि यह बहुत ही उपर जा रही है यह एलन्वी क्योंकि बड़ी दीस है तो एलन्वी उपर ही रहती है तो इसके लिए अब कुछ चुकार करके इसको सेट करने पड़ेगी तो अभी फाइनली इस डिस्कों यहां पर आमने इस्टॉल कर दिया और उभी इस डिस्में हम करने वाले हैं इंटल सेट 17-16 degree इस सेटलाइट को सेट करने वाले हैं लेकिन अभी कुछ जो है एलन्वी की पोजिशन उसमें कुछ गड़बढ है तो उसके लिए हम सबसे पहले कुछ उसका हल निकालेंगे कि क्या हम इससे ठीक करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो पूरानी डी से इसमें जो डिसको उपर नीचे करने के लिए इस तरह का स्टेंट रहता है यावर हम देख सक पूरू रहता है लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं पूराने किस तरह के आप यहाँ पर जो इनका स्टेंड भी आप देख सकते हैं काभी मजबूत है लेकिन यह थोड़ी पूरानी स्टाइल वाला है तो यह सीरी से पहले नहीं लगए थी लेकिन यह जो मारा फ्रेंड ह है उसको मतलब यह पूरा नीजिस कहीं पर से जुगाड से ले आया है और इसको ठीक करके फिर हम इस्टॉल करने के लिए मुझे उसने कॉल किया तो मैं उसके कर रहा है मैं आप देख सकते हैं आप लेकिन सिग्नल है वह में मतलब 10-12 परसंट ही मिल रहे हैं तो मुझे लगता है कि यह जो एलन्वी की पोजिशन है जो इनका फोकल पॉइंट है वह गलत है तो इसको ठीक करने में हम लगे हुए है अब देख सकते हैं तो इतनी आप डिस उची है आपर तो अब देख लिए आपर कितने डिस मतलब आठ फिट की भी से तो कम से कम ये इतनी डिस वह उपर रहती है तो मैं आप यहां पर से इसको एड़स करने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन अभी मुझे सिग्नल मिल नहीं रहे हैं तो दोस्तों सिग्नल मिलाने के अब आए हमने यहां पर मीटर का यूज कर रहे हैं तो दोस्तों यहां पर हमें प्रॉब्लम ये फिर हुआ कि यह जो इनका फोकल पॉइंट है वह इसने मतलब गलत है क्योंकि यहां पर जो इनने स्कूरू लगा दिये है वो भी इसने गलत लगा दिये तो फिर हमने इसको निकाल के दूसरा वाला जो स्केलर रिंग लगाया है और उससे हमने ट्राय किया कि चलो अब इसके सिग्नल ठीक हो जाएंगे लेकिन दोसों बहुत ही को कोशिश करने के बाद भी इसके सिग्नल अभी थक अच्छी तरह से नहीं आ रहा है थे तो फिर हमने इसका फोकल पॉइ होड़र बाद है झाल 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 तो फीर यहां पर हमने थोड़ा बहुत अलेंगी को एड़ेस्ट किया और आप देखने के बाद फिर से मैं अपर अच्छित आप लग गया हूं लेकिन दोस्तों उसके बाद भी हमें सिगनल अच्छी तरह से नहीं मिल रहे हैं क्योंकि यहां पर सिगनल जो है वह में मीटर से सेट कर रहे हैं तो मीटर में अगर सिगनल ट्रेक हो जाते हैं तो उसमें आवाज करता हैं लेकिन अभी जो यहां पर सिगनल नहीं मिल रहे हैं आ रहे हैं लेकिन लोग नहीं हो रहे हैं तो कोशिश कर रहे हैं क्योंकि यह हम फिर्स को हम पर छोब प्रबलम है या फिर लेनवी का प्रोलम है हम अलूम नहीं पढ़ रहा है लेकिन आज हम आप इसको किसी भी तरह से सिग्डल करके रहने वाले हैं और आपको दिखाने वाले हैं सांसे डिगरी की सिगनल तो दोस्तों यहां पर मीटर में सिगनल कभी आ रहे हैं कभी जा रहे हैं तो अभी हम उसको टीपी चेंज करके देख लेते हैं कि क्या कोई और टीपी में हमें यहां पर सिगनल मिलते हैं तो दोस्तों जैसे हमें यहां पर सिगनल मिलते हैं तो मैं फा सेट कर पाओगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर हमारे मीटर है एक टू बोक्स है मेरा सेट फाइडर बोक्स भी में लेकर आया हुए यहां पर और यहां पर छोटा सा जो तो जीवीडी प्लेयर बोलते है उसे यह भी है आबर तो उसमें हम आटो स्कैन करके देख लेते हैं तो दोस्तों हमने यहां पर अभी मतलब सिंग्नल लॉक नहीं हो रहे है लेकिन फिर एक बार ट्रै करके देख लेते हैं कि क्या कोई टीपी मिलती है में तो आप गर्ला पोय टीपी मिलती है तो फिर आप पूष्ट्टेश पर सिग्णल कर ले आते हैं तो आपको जो सैटलाइट है वह सेट हो जाता है लेकिन दूस्तों ये करने के बाद भी यहांब और हमने कोई भी टीपी नहीं मिलेगा तो दोस्तों उसके बाद हमने जो इसका डिसका फोकल पॉइंट है और अच्छी तरह से सेट करके फिर फाइनल में आपको डिसकी पोजिशन अब दिखा देता हूँ आप देख लिजी यहाँ बर तो दोस्तों यह है इसकी एलेफी पोजिशन जो की इंटेल सेट 17 66 डिगरी इस्ट का सेटलाइट है तो यह उनकी एलेफी पोजिशन और यह है उसकी डिसकी फाइनल जो कि हमने यहां पर अभी सेट कर लिया है सक्सेशफुली और यहां पर मार्क भी लगा दिया है तो दोस्तों यह 80 डिग्री से थोड़ा सा अगी अगर आप राइट में लोगे तो आपको यह सेटलाइट सेट हो जाएगा तो अभी यह आप देख रहे हैं वह भी हमने सेट कर लिए 66 डिग्री इस्ट के और चलिए मैं आपको आगे इसके सिग्नल भी दिखाऊंगा इंपक्डू बोक्स में जो कि मेरा सेट फाइंडर बोक्स में आपर लेकर आया हूं अजय कर तो दोस्तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि यह में कितने सिघनल मिल रहे दोस्तों हमें यहाँ वर 49 परप्र संट गंडर अभी मिल रहे हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज के वीडिय आपको पर और देखिए वात को पर के कुछ रिए यह गाल grande करने के ल सुनते कि वो क्या विच्छार रखते हैं हमारे चैनल के बारे में अच्छी है और हमने डीस्क करने के नहीं हो आए है बहुत ही अच्छी लगता है वह हमारे घर पर आया है इसे भी फोन किया हो वह जबाब देता है और टीपी देता है और शोब्पेर भी देता है और जेके डीशिंफु में हमया फ्रेंड है वो शची वीडियो बता दे और गलत वीडियो बनाते हैं बहुत है उसके 5 लाख असफ्रेब है वो गलत थी वीडियो बनाते हैं हमने इस टीपी फर ट्राय किया वोन नहीं मिलता लेकिने हमने जेक चैनल बहुत बढ़िया है इसके बारे में सब कुछ है फोन पर लिखाते हैं और वाट्सप भी करते हैं और टीपी भी फोन किया तो अमनों तरह तुरंथ ही जाती है है और हमरे चैनल चेक एडीजिन फोको लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए तो दोस्तो यह थे मेरे फ्रेंड जिन्होंने आप अभी देखा कि हमारे चैनल के बारे में क्या राय है और दोस्तो अब यहां पर हमने अन्देरह होने वाला है तो मैं भी यहां पर से निकलने कर दो